तीसरी दिन के खेल के दौरान हुआ जबरदस्टी ड्रामा जब जोनी पेरुस्टो ने सुमन गेल से की बहाँ तो गेल ने भी दिया मूह तोड़ जबाब किसके बाद सरफरास ने कहा कुछ ऐसा जोसे सुनकर आपकी भी हांसे निकल जाएगे वही है सब ड्रामा देखने के बाद कप्तान रोही सरमा का भी गुस्सा फुटा जहां दोस्तों बदाएंगे पूरी खबार तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखें और अगर आप भी टीम इडिया के फैन हो तो इस वीडियो के एक लाइक जरूर करें दोस्तों आज भारत इंगलाइन की बीच खेले चार हे पांच वे टेस मैच का तीसरा दिन खेला जा रहा है और टीम इडिया अज बहुत ही मस्बूत इस सिती में है पहली निक्स में टीम इडिया चार सो सथतर रन बना कर आलाउट होई और दोस्तों उनसट रनों का विशा लीड हासिल गया इसके बाद बलेबासी करने उतरी इंगलाइन की टीम ने एक सो तीन रनों के स्कोर पर ही अपने पांच वेकट गमा दिये इस तरह टीम इडिया ने लगभग इस मैच को जेथी लिया है वहीं दोस्तों आज की इस खेल में हमें एक बहुत बड़ा ड्रामा भी देखने को मिला जिसे देखकर सभी हैरान रहे गया दरसली ड्रामा तब सुरूहा चिम ग्लैंड के बलेबास जौनी बैरस्तो बलेबासी करने आये बैरस्तो अपना सवा टेस मैं स्केल रहे थे हालक उनका ये सीरीज कुछ खास नहीं गया लेकिन इस इनिंग्स में उन् भावारत की बलेबासी चौल रही ते और शुम्मन गिल बहतरी बलेबासी कर रहे थे तब ब्रेक दोराएं शुमन गिल और जेम से अंडररेसं की बीच हमें बहास बहास होती दिखी सुमन गिल ने अंडरेसन को बाहर निकल के जबर्दस्त चछका ज़डा था जिसके बाद बेरस्टू को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी इसलिए जब बेरस्टू इंग्लैंड के दूसरे इंग्स में पलेबासी कर रहे थे तब वो उसी बात को कुरेड ने लग गये और गिल से बहस करने लगे बेरस्टू गिल्क से कहते हैं कि तुमने जीमयो को क्या कहा था रिटार्मेंट के बार में जिसका अगली गेर पर उसने तुम्हे आउट कर दिया जिस पर गिल्क जबाब देते हैं कि उसमें क्या है मैं सौर अन मार चुका था और उसके बाद उसने मोचे आउट किया गिलागे बैरस्तों से ही पूछते हैं कि तुमने सीरिस में कितने 100 मा रहे हैं इस तरह गिलने बैरस्तों को मूँ तोड जबाब दिया दोनों की बीच जबान से जबर्दस लड़ाई हो रही थी जिसके बाद सरफराज खान भी बीच में आ जाते हैं और उन्हेंने कहा कि चुप बैटने को बोलो इसको थोड़ा सा रन क्या बना लिया है सीरिस में ज़्यादा उचनने लग गया है यह सुनकर कमेंटेटर्स भी हस पड़ते हैं इनकी यह सारी बाते और लड़ाई संप माइक पर रेकॉर्ड हो जाती है वह इसके बाद अगली ही ओवर में आस्विन बैरसो को LBW आउट कर देते हैं और पवेलिन जाते वक भी बैरसो गिल को ही कुछ न कुछ कहते हुए जा रहे थे गिल भी चुप नहीं थे और बैरसो को जवाब दे रहे थे वहीं आपको बता दें कि पेठ दर्द के कारण कप्तान रोहिस सर्मास दे मैदान में नहीं उतरे थे ये सब ड्रामा को देख ड्रेसिंग रूम में बैठे हुए रोहित बूरी तरीके से बढ़ा गया उनका रेक्शन देखने लाग था दोस्तो आप बैरसो के इस हरकत और गिल सर्फरास के इस करारे जवाब पर क्या कहना चाहोगे हमें अपनी राइक कॉमेट बॉक्स में जरूर दीजेगा वहीं दोस्तो ये शेस्वी जैस्वाल को भले ही इस सीरीज में एक भी मैन आफ दे मैचक आवार्ड नहीं मिला सीरीज मेरे लिए हमेशा यादकार रहेगी मैं पिछले कुछ सालों से काफी अच्छी बल्ले बाजी कर रहा था लेकिन मुझे टेस्ट में अपने आप को प्रूफ करना था क्योंकि टेस्ट एक ऐसा फॉर्मैट है जहां खिलाडी का असली केरेक्टर पता चलता है और मैं खुश हों की मैंने खुद को प्रूफ करके दिखाया हाना कि मुझे लगा नहीं था कि मैं दोराशा तक जड़ दूँगा लेकिन मैं खुश हों की मैंने अपनी टीम को सीरीज जीतने में मड़द की जैसवाल ने आगे कहा इस सीरीज में हमारी पूरी टीम ने शानदार प्रदर्शन किया हरे खिलाडी ने प्रदर्शन करके दिखाया है चाहे वो बल्ले बाजी हो या गेन बाजी शुबमन गिल्द रुफ जुरेल और सर्फरास खान ने भी काफी अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया वहीं हमारे गेन बाजों ने भी कमाल की गेन बाजी की खास करके हमारे स्पिनर्स ने जैसवाल ने आगे कहा हमारी टीम युवा थी लेकिन हमने इंगलेंड को दिखा दिया कि युवा टीम के साथ सीरीज कैसे जीती जाती है और इसका पूरे श्रे हमारे कप्तान रोहिद भाई को जाता है उन्होंने इस टीम को काफी अच्छे से संभाला सिर्फ कप्तानी ही नहीं बलकि उनकी बल्लेबाजी भी शांदा रही उनके साथ ओपनिंग करने से मुझे काफी मदद मिली उन्होंने मुझे बल्लेबाजी के दौरान काफी मदद की इसलिए मैं मेरा ये आवार्ड रोहिद भाई के साथ शेयर करना चाहूंगा क्योंकि मुझे ज़्यादा वो इस अवार्ड को डिजर्फ करते हैं दोस्तो जैस्वाल ने रोहिद के लिए ऐसा कर सभी का दिल जीत लिया लेकिन आपके हिसाब से इस सीरीज का मैन आफ दे सीरीज किसे रहना चाहिए था अपनी रहे कमेंट जरूर करें वहें दोस्तो टीम इंडिया के इस एक तरवाजीत पर दुनिया भर के दिग्ज़ों का बयान सामने आया है सबसे पहले इंग्लैंड के दिग्ज़ माइकल पॉन ने कहा धरमसाला का कंडिशन इंग्लैंड के कंडिशन जैसे ही था इसके बाद जूद टीम इंडिया ने इंग्लैंड से अच्छा प्रदेशन करके दिखाया यह दिखाता है कि टीम इंग्लैंड से काफी मसबूत टीम है टीम इंडिया में जादातर खिलाडी तो युवा है और इन यूआ खिलाडियों ने इंग्लैंड को दिखा दिया किस कंडिसन में कैसे खेला चाता है वहीं तो सुनील गवसकर ने कहा टीम इंडिया ने इस यूआ टीम के साथ सिरीज को जार एक से जीत लिया है यह बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि टीम में कोहली राहूल यहसे दिखस खिलाडी नहीं थे इसके बाद जूद भारतिन इंग्लैंड को क्या धोया है सिरीज में इसका पूरा सरे कप्तान रोही सरमा को चाना चाहिए क्योंकि उन्होंने इस यूआ टीम को काफी अच्छे से संभाला है इसके बाद ऑस्टेलिय की रिखी पॉंटिंग ने कहा क्या प्रदर्शन किया है टीमेडिया ने इस सिरीज में खास करके टीमेडिया की यूआ बले बासों ने उनकी बले बासी देख काफी मसा आया खास करके शुमन गिल और यसस वी जैसवाल ने जिस तरह से जैम संडर्सन जैसे दिग्गत से गिंदबासों को धोया उसे देख काफी मसा आया वहीं से उनकी गिंदबासी में तो हमेशा क्लासी रहता है और इस मैस में भी ये फिर से देखने को मिला इंग्लैंड को भार की बी टीम से हारत देख काफी मसा आ रहा है वहीं दोस्तों एबी टी वीलियर्स ने कहा भारत ने पहला टस मैच हारा था जिसके बाद सबका मानना था कि इंग्लैंड ये सीरीज काफी आसानी से जीच जाएगी लेकिन इंग्लैंड की ये गल्ती हुई उन्हेंने भारत के स्विवा टीम को बहुत ही हलके में ले लिया हम कह सकते हैं कि भारत की बी टीम ने इंग्लैंड को बुरी तरह से हरा दिया वहीं दोस्तों पाकिस्तान के स्वयवक्तर ने कहा भारत ने इंग्लैंड को क्या धोया है पाकिस्तान की टीम को इससे कुछ प्रेस्ट गिया है वहीं कुलदीप यादोने जो गेंदवाजी की वो कमाल की दी फार्ट के पास सभी क्वालिटी स्पिनर्स है वहीं इंग्लैंड के पास स्पिनर्स में उद्धम नहीं दिखा और यहीं दो टीमों के बीच का सबसे बड़ा डिफरेंस था दोस्तों मेंडिया की चैम कर तारिफ की लेकिन आप टीमेडिया की सीरीज को यह चीत में कितने नमबर देना चाहेंगे 10 में से अपनी राइक कॉमेट बाक्स में सरूर दीजेगा